JDU ने फैसला लिया होगा कि नीतीश जी का कार्यक्रम bihar से बाहर भी करना है। JDU ही अपने कार्यक्रम को स्थगित किया है। तो इस पार्टी का आंतरिक मामला है, हो सकता है बाद में करें, कोई डेट निर्धारण हो जाएगा बाद में।
नमस्कार, आप news4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar लोकसभा चुनाव से पहले बनारस और झारखंड में रैली करने वाले थे। हालांकि इस रैली को रद्द कर दिया गया। JDU की ओर से यह आरोप लगाया जा रहा है कि बीजेपी हिटलरशाही तानाशाही रवैया अपनाई हुई है। इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए हैं Congress के वरिष्ठ नेता सह bihar विधान परिषद के सदस्य प्रेमचंद मिश्रा। सर, अ, कैसे देख रहे हैं, एक तरफ JDU वाले आरोप लगा रहे हैं बीजेपी पर, बीजेपी का कहना है कि मुख्यमंत्री हैं और उन्हें कौन रैली करने से रोक सकता है। लगता है कि इन सब चीज़ों में जो है एक राजनीति तूल दिया जा रहा है।
बिल्कुल, देखिए, हर पार्टी और उसके नेता को हक है कि इस देश में कहीं भी जाकर मीटिंग करें, सभा करें, अपनी बातों को जनता के समक्ष रखें। अब JDU ने फैसला लिया होगा कि नीतीश जी का कार्यक्रम bihar से बाहर भी करना है। JDU ही अपने कार्यक्रम को स्थगित किया है। तो इस पार्टी का आंतरिक मामला है, हो सकता है बाद में करें, कोई डेट निर्धारण हो जाएगा बाद में।
हम्म,
क्योंकि महत्वपूर्ण है कि अभी इंडिया गठबंधन जिसके प्रमुख नेता हैं Nitish Kumar जी, उसकी 19 तारीख को बैठक होने वाली है।
हम्म, हम्म,
उस बैठक में इन बिंदुओं पर भी चर्चा होनी है कि हम लोग तेजी के साथ विभिन्न राज्यों में बड़ी-बड़ी सभा करेंगे और मोदी सरकार की विफलताओं को मजबूती से उजागर करेंगे।
हम्म। लेकिन बी-, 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 बीजेपी ने यह भी आरोप लगाया और कहा कि मुख्यमंत्री Nitish Kumar को कोई भी नेता मानने को तैयार है ही नहीं इंडिया गठबंधन में। वह सारा कुछ जान गए कि तीन राज्यों में जो चुनाव हुआ और तीन राज्य में किस तरह से हमारी जो है हार हुई है, क्योंकि 5000 तक वोट भी नहीं आया। और जब ये बात Nitish Kumar खुद जान गए तब वह अपने आप को जो है एक तरह से कहा जाए कि हवा देने, हवा पानी देने में लगे हुए हैं, ताकि जो इंडिया गठबंधन में दल हैं वो हमें तवज्जो दें।
अब देखिए, बीजेपी की बातों को इतना गंभीरता से लेने की आवश्यकता भी नहीं। बीजेपी को अपने गिरवा में झांक के रखना चाहिए और जिस तरह से उन्होंने पिछले 9 सालों में शासन किया है देश में, जिस पैमाने पर लोगों में निराशा बढ़ी है, बेरोजगारी बढ़ी है, महंगाई बढ़ गई, तो विफलताओं की बड़ी लंबी चौड़ी फहरिस्त है।
अगर उनकी कोई उपलब्धि है तो वो बताना चाहिए, तो बताने के लायक है नहीं वो, क्योंकि उपलब्धि के नाम पर शून्य है। तो जब आपकी अपनी कोई उपलब्धि नहीं है तो विपक्ष पर निराधार बातों को लेकर, हास्यास्पद बातों को लेकर आरोप लगाना
हम्म।
बीजेपी के आदतों में शुमार हो गया। मैं समझता हूँ बीजेपी लाख इस तरह की बातों को प्रोपेगेंडा करे, इसका कोई प्रभाव जनता पर नहीं पड़ने वाला है।
हम्म।
Nitish Kumar हमारे गठबंधन के प्रमुख नेता हैं और उनकी इंडिया गठबंधन में भी बहुत प्रमुखता है।
हम्म।
उन्नीस तारीख को इंडिया गठबंधन के नेताओं की बैठक भी होने वाली है, जिसमें कई रणनीतिक मामलों पर फैसले लिए जा सकते हैं।
हम्म।
क्या चुनावी रणनीति होगी, कौन दल कहाँ कहाँ चुनाव लड़ेगा, हमारा प्रचार अभियान का क्या तरीका होगा,
हम्म। हम्म।
ये तमाम बातें उसमें उठेगा। तो मैं समझता हूँ उन्नीस तारीख की बैठक का
क्या संयोजक को भी लेकर चर्चा होगी कि कौन संयोजक भी बनेंगी, क्या इस पे भी बातें होंगी?
ये ये एजेंडा हमको नहीं बताई तो नीतीश जी या लालू जी और जो बड़े नेता इस गठबंधन में हैं, Congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी, राहुल गांधी जी, वही लोग बता सकते हैं।
हम्म।
इसे उन्नीस तारीख की बैठक के फलाफल की प्रतीक्षा करनी चाहिए।
एक सवाल ये भी है कि जिस तरह से मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने उद्योग को बढ़ावा जो है देने को लेकर के एक बार फिर से एक्टिव दिख रहे हैं, हाल ही में जो है निवेशकों के साथ बैठक हुई, लगभग देश विदेश के छः सौ निवेशक पहुंचे हुए थे। अदानी अंबानी को भी उन्होंने जो है न्योता दिया। और उद्योग को लेकर के आपकी क्या लगता है कि bihar में सचमुच में Nitish Kumar चाहते हैं कि उद्योग को बढ़ावा मिले?
देखिए, ये अच्छी पहल थी bihar सरकार की, क्योंकि पिछले कई सालों में पहले भी इन्वेस्टर मीट हुए हैं, patna में भी, राज्य के बाहर भी, दिल्ली वगैरह में भी, लेकिन कोई इन्वेस्टर सामने नहीं आया। इस बार बड़ी संख्या में इन्वेस्टर आए और आए ही नहीं, जो जानकारी मिल रही है कई इन्वेस्टरों ने बड़ी संख्या में इन्वेस्टमेंट के लिए करार पर भी दस्तखत की है। लगभग दो ढाई हज़ार करोड़ की पूंजी निवेश को लेकर तो एम यू आई वगैरह पर भी साइन हो गया है। तो यह एक अच्छा संकेत ही नहीं, उपलब्धि है bihar के लिए कि बड़ी संख्या में इन्वेस्टर न सिर्फ bihar आए बल्कि उन्होंने पूंजी निवेश के लिए करार पर भी दस्तखत किया। तो मैं तो इसे इस रूप में मानता हूँ कि जब तक bihar के शासन में बीजेपी भी एक हिस्सेदार थी, तब क्या वजह है कि एक भी इन्वेस्टर नहीं आया, कोई पूंजी निवेश bihar में नहीं हुआ। जो ही बीजेपी को हम लोगों ने बाहर किया सत्ता से और गठबंधन की सरकार बनी, और जिस तेज़ी से इन्वेस्टर्स सामने आए, अपना उद्योग धंधा लगाने के लिए सरकार के साथ बैठकर करार पर दस्तखत भी किए, ये अपने आप में एक बड़ी उपलब्धि है गठबंधन सरकार की।
हम्म।
और मैं सोचता हूँ इससे bihar को लाभ होगा, नए उद्योग धंधे लगेंगे, रोजगार के अवसर पैदा होंगे।
लेकिन हम्म। लेकिन एक सवाल ये भी है कि Congress तो शुरू से अडानी अंबानी को जो है वह विरोध करता रहा, आज Nitish Kumar समर्थन दे रहे हैं और उद्योग को बढ़ावा देने के लिए जो है उन्होंने उन्हें उनसे आग्रह भी किया।
देखिए, वो एक अलग मुद्दा है। अडानी या अन्य पूंजीपतियों को लगातार मोदी जी के शासन में बहुत बढ़ावा मिला है और उस पर लगातार Congress पार्टी हमलावर रही है। हमारे नेता राहुल गांधी जी ने तो कई बार इन चीज़ों को खुलासा भी किया है कि विदेश दौरा पर भी प्रधानमंत्री अपने साथ अडानी जी को ले जाते हैं और विदेश से लौटने के बाद उसी देश में कोई बड़ा करार अडानी जी का हो जाता है। तो अडानी और नरेंद्र मोदी और बीजेपी को लेकर क्या घनिष्ठता है, ये जग जाहिर है।
हम्म।
अब नीतीश जी या उनके उद्योग विभाग ने bihar का जो उसने इन्वेस्टर्स को इनवाइट किया, इन जनरल इनविटेशन सबको दिया होगा, तो उसमें कोई एक कैटेगरी नहीं बनाई होगी कि हमको किसको बुलाना है नहीं बुलाना है। इसे अभी इस मामले को ज़्यादा तूल न देते हुए हमारा मकसद है कि bihar में उद्योग धंधा लगे, चालू हो, रोज़गार सृजन के अवसर पैदा हो।
हम्म।
और इंडिविजुअली किसको उसमें कौन सा करार किस चीज़ को लेकर हुआ है नहीं हुआ है, उसकी जानकारी हम लोग को अभी नहीं है। जब सारी बातें स्पष्ट हो जाएंगी तब इस पर देखा जाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया बात करने के लिए। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था bihar विधान परिषद के सदस्य और Congress एमएलसी प्रेमचंद मिश्रा का। इस खबर बस इतना ही। बने रहिए news4Nation के साथ। तब तक के हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए। धन्यवाद।